नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। तो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ ज़रूरी चीज़ें मैं आप लोगों को बता दूं। आ, कल आप लोगों के लिए मैं रिसर्च ही कर रहा था AITT से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें आप लोगों के लिए रिसेंटली आ सकती है, या फिर आईटीआई वाले बच्चे हैं उनको फ्यूचर में और क्या बेनिफिट मिल सकते हैं, उनके लिए क्या क्या वैकेंसी आ सकती है। तो यही देखने के बाद हमारी जो रेल एसोसिएशन है उन्हीं के मिनिस्टर है हमारे जो आशीष मिश्रा जी है, उन्हीं के माध्यम से मेरे पास खबर आई कि पूरी पॉसिबिलिटी है कि सितंबर में ग्रुप डी की वैकेंसीज आप लोगों को फिर से देखने को मिल जाए। अब देखो, मैं हंड्रेड परसेंट तो इसे नहीं बोल सकता, जब तक हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक मैं विश्वास नहीं कर सकता, ठीक है। तो जब आएगा तब हम इस पर चर्चा करेंगे, तो अभी आप लोग इसके लिए पेशेंस रखो। दूसरी आप लोगों को बता दूं, एक अप्रेंटिस आ रखी है, ये यूपी का बैंक है इसमें, और हमारा अप्रेंटिस जो पोर्टल है इस पर ही अपडेटेड है, लेकिन मैंने इस पर आप लोगों को अपडेट नहीं दिया। मेरे पास खबर पहले से थी, रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसमें सिर्फ ग्रेजुएशन वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा आप लोगों को बता दूँ, आप लोग जानते ही हैं कि रेलवे की तरफ से जो नोटिस आप लोगों के लिए आया है, जिसमें आप लोगों को बताया गया कि CCAA वाले जो बच्चे हैं उनको बेनिफिट मिलेगा, और बेनिफिट क्या मिलेगा, उनको वन थर्ड मार्क्स जो है उनका AITT का जोड़ दिया जाएगा। उसके अलावा जो आप लोगों का पीईटी होता है, पीईटी भी आप लोगों का नहीं होगा, जिसकी वजह से अब ये समझो कि आप लोगों को आने वाले टाइम पर जो जो भर्तियां आएगी, या फिर जिन्होंने इस बार अप्रेंटिस के बेस पे रेलवे का फॉर्म फिल किया था, उनके लिए यहाँ पर बहुत अच्छा यहाँ पर एक अवसर है रेलवे ग्रुप डी में पोजीशन पाने का, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने मेन पॉइंट पर, जिसके लिए मैंने वीडियो बनाई है, जो आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं बार बार कि मैं आपको क्लैरिफिकेशन दूँ। तो भाई ये आप लोग देख सकते हैं, इस पर मैं आपको जानकारी ऑलरेडी भी दे चुका हूँ, बट क्या करें जब आप लोगों के डाउट्स इतने सारे होते हैं तो उसे क्लियर करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। जैसे ही मैं इस पर क्लियर कर क्लिक करता हूँ, मेरे सामने तीन यहाँ पर जो है पॉइंट्स आते हैं जिसे मुझे रीड करना है। सबसे पहले दोज फेल्ड या absent in trade theory their result will be processed based on trade practical marks. तो ये साफ साफ बोल रहे हैं जो बच्चे फेल हुए हैं उनका रिजल्ट जो है ट्रेड थ्योरी के मार्क्स पे नहीं, प्रैक्टिकल के बेस पे जनरेट किया जाएगा, साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद अब ये समझो कि यार कितनी अच्छी बात है कि आप लोगों को डिपार्टमेंट ने फेल नहीं होने दिया। दूसरा पॉइंट जो है, those pass in trade theory, जो बच्चे ट्रेड थ्योरी में पास हो गए उनके पास ऑप्शन है कि वो अपनी मार्कशीट या तो ट्रेड थ्योरी के बेस पे ले ले या प्रैक्टिकल के बेस पे ले ले। तो जब आप मार्कशीट डाउनलोड करने जाओगे, मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें आपको बता दिया था, नीचे की साइड पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, with trade theory marksheet, without trade theory marksheet, जिस पे आप सिलेक्ट करेंगे, एक बार आपने सिलेक्ट कर लिया उसे आप चेंज नहीं कर सकते थर्ड पॉइंट के अकॉर्डिंग।
तो ध्यान रखना, जो भी आपको चूज़ करना है वो अकॉर्डिंगली चूज़ करो। आ, अगर आपने एक बार जो चूज़ किया उसी के अनुसार आपको मार्क्स वहाँ पे दिखाई देंगे। अब आते हैं भैया, बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर जी दोनों में फ़र्क क्या है, अगर हम ट्रेड थ्योरी वाले जो है यहाँ पर मार्कशीट लेते हैं उसमें क्या फ़र्क है, और हम प्रैक्टिकल के बेस की मार्कशीट लेते हैं उसमें क्या फ़र्क है। देखो भाई, आप लोग जानते ही हैं, अगर आप ट्रेड थ्योरी में पास हैं, आपको लगता है कि आप पास हैं, और अगर आप ट्रेड थ्योरी वाले मार्क्स लेते हैं तो आप लोग एक डिफरेंट कैटेगरी में फॉल हो जाओगे। और अगर आप विदाउट ट्रेड थ्योरी वाले मार्क्स लेते हो तो आप ऐसी कैटेगरी में आ जाओगे जिसमें प्रैक्टिकल वाले बच्चे भी घुसे हुए हैं, यानी जो बच्चा फेल था उसकी भी वैसी मार्कशीट, जो बच्चा ट्रेड थ्योरी में पास, पास था वो भी ऐसी मार्कशीट। तो ये वैसे ये आप पे डिपेंड करना करता है कि आप किस कैटेगरी में फॉल होना चाहते हैं। अगर आप ट्रेड थ्योरी वाली लेंगे तो आप एक अलग कैटेगरी में मूव हो जाएंगे, ठीक है। और अगर आप विदाउट ट्रेड थ्योरी वाले लेंगे तो आप उस कैटेगरी में मूव हो जाओगे जिसमें जो बच्चे फेल होंगे AITT theory वाले एग्ज़ाम में, जिनको वो वाली मार्कशीट मिल रही है, आपको भी फिर वही मार्कशीट मिलेगी। अब आप लोग डिसाइड करो, इट्स योर चॉइस, आपको कौन सी मार्कशीट लेनी है। और ये जो ऑप्शन है ये उन्हीं का दिखाई दे रहा है, ध्यान रखना, जो बच्चे ट्रेड थ्योरी में पास हुए हैं, जो बच्चे फेल हुए हैं ट्रेड थ्योरी में, उनके जो है ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि उनका सिर्फ एक ही मार्कशीट जनरेट हुई है, वो जो है प्रैक्टिकल बेस, बेस की हुई है, ठीक है। ये पॉइंट तो क्लियर हो गया। अब बात करते हैं रेलवे Group D के जो नए CCAA वाले बेनिफिट मिले उससे इसे जो है मर्ज करके। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर जी अगर हम प्रैक्टिकल के बेस वाली मार्कशीट ले लेते हैं तो क्या जो CCAA के नए बेनिफिट है, जो रेलवे से अप्रेंटिस करके बैठे हुए हैं, वो बेनिफिट हमें प्रैक्टिकल के बेस पे मिलेगा? तो यस भाई मिलेगा, आपके फिर प्रैक्टिकल के बेस के मार्क्स का 1/3 जोड़ा जाएगा। अब बात करते हैं वह बच्चे जो थ्योरी के बेस के मार्क्स लेते हैं, तो भैया फिर आपका थ्योरी प्रैक्टिकल जो ओवरऑल आपका मार्क्स होगा उसका 1/3 आप लोगों का लिया जाएगा। तो ये कंडीशन है। आई होप कि ये पॉइंट आपका क्लियर होगा। मार्कशीट में तो फ़र्क है, मार्कशीट आप थ्योरी वाली लोगे या विदाउट प्रैक्टिकल वाली लोगे, या क्या बोलते हैं जिसमें थ्योरी के मार्क्स ही ना दिया हो, तो जो थ्योरी वाले बच्चे हैं जिन्हें लगता है कि इनके मार्क्स अच्छे हैं और जो है उन्हें लगता है कि हाँ अच्छा स्कोर हमारा आगे बढ़ सकता है, तो भैया थ्योरी वाली मार्कशीट डाउनलोड कर लो, और प्रैक्टिकल की डाउनलोड करना चाहते हो तो प्रैक्टिकल की डाउनलोड कर लो। लेकिन बस मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा, जिसने जो मेहनत की है उसका उसे आउटपुट मिलना चाहिए। अगर आपने थ्योरी के बेस पे एग्ज़ाम दिया है तो थ्योरी वाला आप लोगों को मिलना चाहिए, थ्योरी वाले मार्क्स भी आपके आने चाहिए। हाँ वो बात अलग है जो बच्चे फेल हो गए थ्योरी का जो है एग्ज़ाम देने के बाद भी, उनको तो प्रैक्टिकल के बेस पे ही मार्कशीट जनरेट हो गई। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि थ्योरी वाली मार्कशीट ले लेंगे और बाद में हमारा वहाँ पे फेल दिखाई दे जाएगा, तो ऐसा नहीं है।
फेल नहीं दिखाई दे सकता, क्योंकि जो बच्चे फेल हुए हैं उनका वो ऑप्शन ही नहीं आ रहा। ऑप्शन सिर्फ उन्हीं बच्चों का दिया है जो थ्योरी में पास हुए हैं। तो अब आप लोग डिसाइड करो, अपने मन से पूछो कि आपको थ्योरी वाले मार्क्स चाहिए या नहीं चाहिए मार्कशीट में, क्योंकि अगर आपकी मार्कशीट थ्योरी वाली जनरेट होगी तो आपका सर्टिफिकेट भी थ्योरी के बेस पे जनरेट होगा। इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। और सर्टिफिकेट आप लोगों का नहीं आया अभी तो सर्टिफिकेट के लिए आप लोग वेट करो। इसके अलावा बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि मॉडिफिकेशन लिंक ऑन करवा दो, तो भैया मॉडिफिकेशन लिंक ऑन होना बहुत मुश्किल है। आ, अब देखते हैं ये ए I R F वाले जो अपनी मीटिंग में ये पॉइंट रखते हैं, तो हो सकता है कि आगे चल के ये पॉइंट आपका जो है ले लिया जाए, लेकिन ऐसी कोई उम्मीद नहीं दिख रही है। अगर मेरे पास कोई जरिया होता तो ज़रूर जो है मैं आप लोगों के लिए आगे चल के करता। इसके अलावा पुराने पोर्टल वाले बच्चे बोल रहे हैं कि सर जी हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो अभी फेल दिखा रहे हैं। तो भैया इकतीस तारीख से पहले पहले डिपार्टमेंट सबके रिजल्ट दे देगा, आप लोग पेशेंस रखो। डिपार्टमेंट भी अपनी तरफ से कार्य कर रहा है। और जो प्रैक्टिकल में फ़ेल हो गए, प्रैक्टिकल में जो फेल हुए हैं तो भैया वो तो आप लोगों के इस्टेब्लिशमेंट की गलती थी। इस्टेब्लिशमेंट में हो सकता है कि आप लोगों के गलत मार्क्स चढ़ा दिए हो। अगर आपको लगता है कि आपके मार्क्स बिल्कुल सही थे, आप लोग पास थे, तो इस चीज़ पे आप लोगों को डिपार्टमेंट के जो है नंबर पे कांटेक्ट करना पड़ेगा, उनकी वेबसाइट से निकालो, या फिर जो है उनकी मेल आईडी, जो हेल्पलाइन मेल आईडी है उस पर कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। आई होप कि बहुत सारे क्लैरिफिकेशन इस वीडियो से आप लोगों को मिले होंगे। इन केस आपका अभी भी कोई डाउट है तो भाई कमेंट बॉक्स आप लोगों के सामने ओपन है, कमेंट बॉक्स आप लोग जाके जो है देखो, उसमें कमेंट करो। मैं आप लोगों के सवालों के जवाब तो सबके नहीं दे पाता, बट आपके सवालों के बेस पे वीडियो बना देता हूँ, ठीक है। तो अभी आप लोग परेशान मत हो, अभी इकतीस तारीख तक बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी यहाँ पर। धन्यवाद।